DAV class 7 maths chapter 8 triangle and its properties की brain teaser की वर्कशीट का क्वेश्चन नंबर 2 है। A man goes 5 metre in east, एक आदमी है वो 5 मीटर ईस्ट की तरफ जाता है, and then 12 metre in north direction, और फिर वो जाता है नॉर्थ डायरेक्शन में 12 metre. Find the distance from the starting point, starting point से उसका कितना डिस्टेंस है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो आपको पता है, अ, कि कैसे हम डायरेक्शन को दिखाते हैं। जैसे ये मैंने बना रखा है, ऊपर क्या होती है नॉर्थ डायरेक्शन होती है और नीचे साउथ, इधर ईस्ट डायरेक्शन होती है और इधर होती है वेस्ट, ठीक है। तो उसने कहाँ से शुरू किया, वो मान लो इस पॉइंट से चलता है, पॉइंट ए से वो चलना शुरू करता है। पहले वो ईस्ट की तरफ जा रहा है 5 मीटर, तो 5 मीटर ऐसे ईस्ट की तरफ वो चला, मान लो ये 5 मीटर यहाँ तक चला, ए इसको पॉइंट को मान लो बी, तो 5 मीटर चला, इसको हमने लिख लिया 5 मीटर, ए बी कितना 5 मीटर। और फिर ईस्ट की तरफ चलने के बाद फिर वो चलेगा नॉर्थ की तरफ 12 मीटर, तो अब नॉर्थ की तरफ जाएगा 12 मीटर, ऐसे नॉर्थ की तरफ जाएगा वो 12 मीटर, तो ये कितना है 12 मीटर। इस पॉइंट को मान लेते हैं हम सी, ठीक है। तो ए बी कितना है 5 मीटर, पहले वो ईस्ट की तरफ चला और फिर वो चला नॉर्थ की तरफ 12 मीटर। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है find the distance from the starting point. ये स्टार्टिंग पॉइंट क्या है ए, और ए और सी के बीच का हमें डिस्टेंस निकालना है कि स्टार्टिंग पॉइंट से उसका कितना डिस्टेंस है, तो हम इसको दोनों को मिला देंगे, तो ये डिस्टेंस हमने निकालना है ए सी, ए सी हमें फाइंड आउट करना है। आप देख रहे हो कि ये वाला जो एंगल है वो कितने का बना है 90 डिग्री का बनेगा, और इसके सामने वाला 90 के सामने वाला क्या होता है हाइपोटेनियस होता है। तो ये एक कौन सी Triangle बन गई है, ये एक राइट एंगल Triangle बन गया, तो इसमें हम पाइथागोरस लगाएंगे। तो देखते हैं कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, बिल्कुल ईजी है। अ, इन Triangle लेट इन, हमने एक राइट, राइट Triangle मान लिया, let in right triangle A B C, A B C एक राइट Triangle है, जो जो हमें गिवन है वो लिख लेंगे। हमने ए बी को क्या मानना है, ए बी कितना मानना है हमने 5 मीटर मानना है जो ईस्ट की तरफ चला है, और फिर हमने बी सी को कितना मानना है 12 मीटर, और हमें ए सी फाइंड आउट करना है, यानी कि जो उसका distance from the starting point, ये हमें ए सी हमने फाइंड आउट करना है। तो हम लगा देंगे इसमें Pythagoras, using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem.
आपको पता है पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर। पाइथागोरस क्या कहता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी कि ए सी का स्क्वायर, यहाँ पे ए सी हाइपोटेनियस है, जो बाकी Triangle की दो साइड बच गई उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। बाकी कौन कौन सी है, ए बी का स्क्वायर और दूसरी साइड है बी सी, बी सी का स्क्वायर। ये पाइथागोरस थ्योरम है। अब सारी वैल्यू पुट कर देंगे। ए सी हमें नहीं पता तो ए सी का स्क्वायर, हमें ए बी पता है कितना है, ए बी फाइव तो फाइव का स्क्वायर, और बी सी कितना है ट्वेल्व है तो ये आ जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर। फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव और ट्वेल्व का स्क्वायर होता है one forty four. Twenty five और वन फोर्टी फोर को ऐड करेंगे आएगा वन सिक्सटी नाइन, यानी कि ए सी का स्क्वायर क्या आ गया वन सिक्सटी नाइन। अब इसको भी स्क्वायर की फॉर्म में हम लिख लेंगे। वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, थर्टीन का स्क्वायर होता है, यानी कि थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन होता है वन सिक्सटी नाइन। दोनों तरफ स्क्वायर आ गया, बीच में इक्वल है तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ए सी की वैल्यू कितनी आ गई थर्टीन। ठीक है, तो हमने इसको अब निकाल लिया है जो हमें निकालना था, distance from the starting point, distance from the starting point, distance from the starting point, क्या डिस्टेंस आया हमारे पास, जो इसकी वैल्यू आई हमारी ए सी की, यानी कि थर्टीन मीटर। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका, the width of a rectangle is five centimetre. एक रेक्टेंगल गिवन है और उसकी विड्थ यानी कि ब्रेड्थ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है, एंड इट्स डायगोनल, और इसका डायगोनल भी गिवन है कितना, thirteen centimetre. What is its perimeter, इस रेक्टेंगल का हमें पेरीमीटर निकालना है। तो मैंने एक रेक्टेंगल बना रखा है, तो आप रेक्टेंगल का नाम दे सकते हैं ए बी सी डी। एक रेक्टेंगल ऐसे बना लेना है आपने। उसकी विड्थ हमें गिवन है यानी कि ब्रेड्थ गिवन है कितनी, तो हम बी सी मान लेते हैं। बी सी जो विड्थ है वो कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, और इसका डायगोनल गिवन है तो एक डायगोनल बना लेते हैं। चलो ए सी डायगोनल ले लेते हैं हम। इसका डायगोनल भी गिवन है हमें कितना, थर्टी सेंटीमीटर। तो हमें विड्थ और क्या गिवन है, विड्थ और हमें डायगोनल गिवन है, हमने लिख लिया। हमें लेंथ नहीं पता, लेंथ हमें नहीं पता तो लेंथ को हम एक्स मान सकते हैं या फिर ए बी रहने दो। ठीक है, तो हम ये पहले निकाल लेंगे, फिर अगर हमें लेंथ और ब्रेड्थ रेक्टेंगल की पता लग जाती है तो हम इसका फिर क्या निकाल सकते हैं, हम इसका पेरीमीटर निकाल सकते हैं, क्योंकि पेरीमीटर निकालने के लिए लेंथ और ब्रेड्थ का पता होना ज़रूरी है। तो हम पहले इसकी लेंथ निकाल लेंगे। और आपको पता है रेक्टेंगल का हर एक एंगल कितने डिग्री का होता है, नाइन्टी डिग्री का होता है। तो ये हो गया नाइन्टी डिग्री का एंगल। तो नाइन्टी डिग्री के सामने वाली जो होती है साइड वो होती है हाइपोटेनियस, यानी कि ए सी हो गया हाइपोटेनियस, और ये राइट एंगल Triangle बन चुकी है Triangle ए बी सी। इस तरह से हम थर्ड साइड इसकी निकाल लेंगे। तो हम लिख लेंगे in In right triangle, in right triangle A B C, right triangle A B C में क्या है भाई, हमें क्या गिवन है, ए सी गिवन है हमें, ए सी जो डायगोनल है वो हमने थर्टीन सेंटीमीटर माना है, और जो बी सी है उसको हमने कितना माना है, बी सी है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और जो लेंथ है, लेंथ हम क्या ए बी पहले निकाल लेंगे, क्या निकाल लेंगे, ए बी। ए बी क्या है, इसकी लेंथ है, ये क्या चीज़ है, इसकी लेंथ है। तो ये हमें फाइंड आउट करेंगे पाइथागोरस से। तो हम लिखेंगे using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या कहती है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी कि ए सी का स्क्वायर इक्वल टू बाकी दो साइड बची उनके स्क्वायर के सम के इक्वल, यानी कि ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ए सी कितना है, ए सी है थर्टीन, यानी कि थर्टीन का स्क्वायर, ए बी हमें फाइंड आउट करना है, बी सी कितना है फाइव, यानी कि फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, थर्टीन का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन, और यहाँ पे आएगा ए बी का स्क्वायर और फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इधर प्लस कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस, तो माइनस हो गया ये। वन सिक्सटी नाइन में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे तो वन फोर्टी फोर आएगा, यानी कि ए बी का स्क्वायर वन फोर्टी फोर। तो ए बी का स्क्वायर आया, यानी हमें चलो लिख लेते हैं पहले, ए बी का स्क्वायर कितना आ गया वन फोर्टी फोर। अब हमें ए बी की वैल्यू निकालनी है तो वन फोर्टी फोर को भी हम स्क्वायर की फॉर्म में लिख लेंगे, और आपको पता है कि वन फोर्टी फोर किसका होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है। ट्वेल्व को अगर दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर्टी फोर आ जाएगा, तो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है। तो ए बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, इधर भी स्क्वायर है उधर भी स्क्वायर है और बीच में क्या है इक्वल का साइन है, तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो ए बी की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व, यानी कि जो लेंथ है, लेंथ कितनी आ गई, जो रेक्टेंगल की जो हमने लेंथ निकाल ली है वो कितनी निकाल ली है ट्वेल्व सेंटीमीटर। और ब्रेड्थ हमें पता थी, ब्रेड्थ कितनी थी, ब्रेड्थ यानी कि विड्थ कितनी थी, ब्रेड्थ कर लो या विड्थ कर लो एक ही बात है। विड्थ हमारे पास थी फाइव सेंटीमीटर। अब हमने निकालना क्या है, हमने निकालना है इसका पेरीमीटर। क्या निकालना है, पेरीमीटर। तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है आपको पता है, perimeter of rectangle, perimeter of rectangle, rectangle का पेरीमीटर क्या होता है, फार्मूला आपको पता होगा, वो होता है two into L plus B, two into L plus B, two into bracket L कितना है, लेंथ ट्वेल्व है और ब्रेड्थ कितनी है फाइव है, तो टू इंटू ट्वेल्व और फाइव हो जाएगा सेवनटीन, दोनों की मल्टीप्लाई होएगी तो आ जाएगा थर्टी फोर क्या सेंटीमीटर। तो ये हमने क्या निकाल दिया, पेरीमीटर भी इसका निकाल दिया। तो इस तरह से क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है इसका, in figure 8.23 triangle P Q R and S Q R are isosceles. दो Triangle हमें गिवन है और दोनों Triangle क्या हैं, आइसोसेलेस हैं। हमें फाइंड आउट करना है एंगल पी क्यू आर और आर पी आर क्यू, ये हमें फाइंड आउट करना है। देखो ये Triangle है हमें पी क्यू आर, एक Triangle तो ये है बड़ी Triangle और एक Triangle इसके अंदर है छोटी, ये दोनों के दोनों क्या है, आइसोसेलेस Triangle है। तो सबसे पहले हम बड़ी वाली Triangle लेंगे, पहले सबको भूल जाओ जो बाकी छोटी हैं, हमें ये सिर्फ बड़ी Triangle ले ली हमने, कौन सी, पी क्यू और आर। हमें फाइंड आउट क्या करना है, एंगल पी क्यू आर, ये वाला एंगल और पी आर क्यू ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल हमें फाइंड आउट करने हैं। और ये आइसोसेलेस Triangle है, ये वाली साइड इस साइड के क्या है, इक्वल है, यानी कि पी क्यू किसके इक्वल है, पी आर के इक्वल है। ठीक है, इतना समझ गए आप। अब करते हैं क्वेश्चन को, हम ले लेंगे बड़ी वाली Triangle ले लेंगे, तो हम लिखेंगे इन Triangle, इन Triangle या in isosceles triangle P Q R. ठीक है, आइसोसेलेस Triangle है, इसमें क्या है, जो साइड जो पी क्यू है वो किसके इक्वल है, साइड पी आर के इक्वल है। इसने हमें दे रखा है, देखो ये कट सा लगा रखा है, इसका मतलब है ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है, ये हमें गिवन है। तो अगर साइड इक्वल हो जाती हैं तो फिर क्या हो जाता है, एंगल भी इक्वल हो जाते हैं, यानी कि एंगल, एंगल पी, ये वाला एंगल इस साइड के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, आपको पता है ना, ये वाला एंगल इस साइड के इक्वल हो जाएगा क्योंकि ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है। तो angle P, angle P Q R किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल पी आर क्यू के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, तो इक्वल हो गए तो हम इसको मान लेते हैं, चलो ये वाला एंगल ए है और ये वाले इस वाले एंगल को भी ए मान लेते हैं, दोनों एंगल को हम ए मान लेते हैं। तो let angle P Q R और एंगल पी आर क्यू दोनों को ए के इक्वल मान लेते हैं। अब आगे देखो इस तरह से करेंगे। अब देखो ये Triangle है और इसका हमें ऊपर वाला जो एंगल है वो गिवन है, वर्टिकल एंगल कितना है, थर्टी डिग्री। तो एंगल सम प्रॉपर्टी हम लगाएँगे, तीनों एंगल का हम सम कर देंगे। तो क्या लिखेंगे, आ, लिख देंगे angle P, angle P plus angle P Q R plus angle P R Q is equal to one eighty degree. कौन सी प्रॉपर्टी लगा दी, angle sum property, angle sum property of, angle sum property of Triangle, ठीक है, ये प्रॉपर्टी हमने लगा दी। अब एंगल पी कितना है, एंगल पी है थर्टी और इस एंगल को हमने ए माना है और पी आर क्यू को भी क्या मानना है, ए मानना है, क्योंकि ये दोनों क्या थे, इक्वल थे, दोनों को ए के इक्वल हमने मान लिया। तो आगे अगर इसको करेंगे क्वेश्चन को तो ए ए टू ए हो जाएगा और यहाँ पे थर्टी है, thirty plus two A is equal to one eighty degree, ठीक है। तो टू ए क्या आ जाएगा, थर्टी उधर जाके माइनस होएगा, one eighty minus one eighty minus two, sorry one eighty minus thirty, तो वन एटी में से आप क्या कर देंगे, थर्टी को माइनस कर देंगे, वन एटी माइनस थर्टी, तो कितना बचेगा, टू ए आ जाएगा हमारे पास वन फिफ्टी। तो ए की वैल्यू क्या आएगी, टू मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके डिवाइड करेगा तो कटिंग होएगी, तो ए की वैल्यू हमारे पास आएगी सेवेंटी फाइव। तो दोनों एंगल हमने निकाल लिए। कौन कौन सा एंगल, एंगल हमने कौन सा निकाला है, एंगल जो हमें निकालना था एंगल पी क्यू आर, ये हमने ए माना था, ये भी कितना आ गया सेवेंटी फाइव, और दूसरा angle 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 P R Q, ये दोनों एंगल क्या आ गए हमारे पास, ए की वैल्यू आ गई यानी कि सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव। तो हमने ये दोनों एंगल निकाल लिए सेवेंटी फाइव डिग्री और सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो ये फर्स्ट पार्ट है ये तो कंप्लीट हुआ। अब हम इसका करते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें क्या लेनी पड़ेगी, जो छोटे वाली Triangle है वो लेनी पड़ेगी, ठीक है। सेकंड पार्ट में हमें छोटे वाली Triangle लेनी पड़ेगी। हमें क्या निकालना है, एंगल एस क्यू आर, ये वाला एंगल निकालना है, एस क्यू आर ये वाला, ठीक है। ये वाली Triangle है हमारे पास, ये Triangle है, इसका ये वाला एंगल और S R Q, S R Q ये वाला, ये दोनों एंगल निकालने हैं हमने, ये दोनों। ये भी आइसोसेलेस Triangle है, अगर हम अलग से ऐसे बना लें, अलग से ऐसे बना लें, एस, बाकी सबको भूल जाओ आप, एस क्यू आर में ये वाला एंगल और ये वाला एंगल हमने फाइंड आउट करना है, और ऊपर वाला एंगल हमें गिवन है कितना, सेवेंटी डिग्री, ठीक है। ऊपर वाला एंगल हमें सेवेंटी डिग्री गिवन है। तो बिल्कुल जैसा हमने, और ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है, तो बिल्कुल जैसे हमने पहले किया था वैसे ही करेंगे। इन आइसोसेलेस Triangle जैसे हमने पहले किया था बिल्कुल वैसे ही कर देंगे इस क्वेश्चन को भी। तो इन, इन आइसोसेलेस Triangle कौन सी Triangle है, S Q R, S in isosceles triangle S Q R, इसमें क्या है हमारे पास, जो एस क्यू है, जो साइड एस क्यू है वो किसके इक्वल है? साइड एस आर के इक्वल है। साइड इक्वल जब हो जाती हैं तो एंगल जो अपोजिट एंगल उनके हैं वो भी इक्वल हो जाते हैं। इसका मतलब क्या इक्वल हो जाएगा? एंगल एस क्यू आर किसके इक्वल हो जाएगा? Angle angle S R Q के इक्वल हो जाएगा। ये दोनों एंगल क्या हो जाएँगे? ये दोनों एंगल क्या हो जाएँगे? इक्वल हो जाएँगे क्योंकि साइड इक्वल है। ठीक है, अब इन दोनों एंगल को हम वही मान लेंगे जैसे हमने पहले माना था, एस क्यू आर और एस आर क्यू। इसको हम किसके मान इक्वल मान लेते हैं? चलो बी के इक्वल हम मान लेते हैं कि मान लो कि भाई ये दोनों एंगल क्या है? बी है, क्योंकि ये दोनों इक्वल थे इसलिए हमने बी के इक्वल मान लिया इसको। अब इसको आगे वैसे ही करेंगे, तीनों जो एंगल है उनको ऐड कर देंगे। ऊपर वाला एंगल कौन सा है? एंगल एस है, एंगल एस और plus angle S Q R plus angle S R Q is equal to one eighty degree. और ब्रैकेट में जैसे हमने पहले लिखा था वैसे ही लिख देंगे angle sum property of triangle, angle sum property of triangle. Angle S हमें गिवन है कितना है? सेवेंटी डिग्री है, ठीक है। और इन दोनों एंगल को हमने बी और बी माना है तो बी भी रख देंगे इसकी जगह वन एटी। अब बी और बी हो जाएगा टू बी और seventy plus two B is equal to one eighty degree. अब टू बी किसके इक्वल आएगा? सेवेंटी उधर जाके क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। तो टू बी इक्वल आ गया हमारे पास वन एटी में से सेवेंटी है, जब हम माइनस करेंगे तो वन हंड्रेड टेन आ जाएगा। तो बी की वैल्यू क्या आई? One hundred ten upon two, यानी कि कटिंग होएगी तो क्या आएगा? फिफ्टी फाइव डिग्री। यानी कि जो हमने बी माना था वो कितना आ गया? फिफ्टी फाइव डिग्री। यानी कि दोनों जो एंगल है जो हमें निकालने थे वो बी के इक्वल है, एस क्यू आर हमें बी के इक्वल माना था, ये क्या आ गया? Seventy sorry fifty five degree. और दूसरा एंगल एस आर क्यू ये भी किसके इक्वल था? बी के इक्वल था, तो ये भी कितना आ गया? फिफ्टी फाइव डिग्री। तो हमारा जो ये सेकंड पार्ट है ये भी हमारा क्या हो गया? कंप्लीट हो गया। हमने क्या निकाल लिया? दोनों जो इसका जो सेकंड पार्ट था, दो एंगल थे, दोनों एंगल निकाल लिए। अब इसका जो थर्ड पार्ट है फाइंड एंगल एक्स, हमें एंगल एक्स निकालना है इस बारी। क्या निकालना है? एंगल एक्स निकालना है। तो एंगल एक्स है कहाँ पे है? ये देखो, ये रहा एंगल एक्स, ये वाला एंगल एक्स है और ये पूरा एंगल है। ये पूरा एंगल कितना है? पी क्यू आर। ये पूरा एंगल कितना है? पी क्यू आर, ये पूरा एंगल इसका। और ये एंगल भी हमें पता है, ये एंगल हमें अभी अभी निकाला है S Q R. S Q R भी हमें गिवन है कितना? फिफ्टी फाइव, ये हमें निकालना है। ये वाला एंगल फिफ्टी फाइव है।
ठीक है, और टोटल एंगल भी हमें पता है। तो एंगल एक्स कैसे निकलेगा? टोटल एंगल में से, यानी कि पी क्यू आर में से क्या माइनस कर देंगे? एस क्यू आर हम माइनस कर देंगे। पी क्यू आर में से क्या माइनस कर देंगे? एस क्यू आर, ठीक है। पी क्यू आर में से angle S Q R minus कर देंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। Angle S Q R minus कर देंगे तो हमें एंगल जो एक्स है वो मिल जाएगा। तो हम चलो लिख देते हैं यहीं पे, चलो यहीं पे कर देते हैं, ऊपर ही कर देते हैं हम, यहीं पे कर देते हैं। तो एंगल एक्स की वैल्यू क्या आएगी? एंगल एक्स की वैल्यू हमारे पास आएगी total angle, angle P Q R minus angle S Q R, S Q R. तो एंगल पी क्यू आर हमने क्या निकाला है? हमने निकाला है सेवेंटी फाइव डिग्री, और एंगल एस क्यू आर निकाला है हमने फिफ्टी फाइव डिग्री। जब इसमें से ये माइनस होएगा तो कितना बचेगा? हमारे पास बचेगा ट्वेंटी डिग्री, और यही हमारा क्या है, थर्ड का आंसर है, एक्स की वैल्यू है। समझ गए आप? तो यहाँ पे हमने क्या निकालना था? एक्स को निकालना था, यानी कि इस पूरे टोटल एंगल में से ये वाला एंगल जब माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा? एक्स ही बचेगा। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन करना था। और इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।